नमस्कार दोस्तों, competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है और हमारे CGPSC Mains Programme पर भी। इस वीडियो पर मुख्य रूप से हम चर्चा करेंगे क्वेश्चन के आंसर एक्सप्लेनेशन। ये क्वेश्चन कहाँ से हैं, तो ये क्वेश्चन 24 फरवरी को Discussion Community पर आपके सामने लाए गए। ये क्वेश्चन संबंधित है नेशनल इनकम टॉपिक से, यह टॉपिक संबंधित है भारतीय अर्थव्यवस्था विषय से, और ये विषय हमारे CGPSC main syllabus के पेपर 5 का पहले भाग का हिस्सा बनता है। इस वीडियो पर क्वेश्चन के आंसर एक्सप्लेनेशन के साथ-साथ हम इस पर भी बात करेंगे कि कैसे एक इकोनॉमी के आंसर को अच्छे से सिस्टमेटिक तरीके से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कई छात्रों का ऐसा कहना है कि हम जब इकोनॉमी के आंसर लिखते हैं तो कैसे शुरुआत किया जाए, कैसे पॉइंट्स निकाले जाए, कैसे पॉइंट्स बनाए जाए, ये समझ में नहीं आता। तो इसी पर आधारित ये वीडियो रहेगा कि कैसे आप इकोनॉमी के आंसर बहुत ही आसानी से फ्रेम कर लें। इन सारी चीज़ों पर जाने से पहले इस बारे पर भी बात कर लेते हैं कि ये जो क्वेश्चन हमने आपके सामने दिए गए वो किस मानसिकता के आधार पर थे या फिर इन क्वेश्चंस को चूज करने के पीछे क्या उद्देश्य था। देखिए, इकोनॉमी एक ऐसा विषय है जो जितना स्टैटिक भी है उतना ज़्यादा डायनामिक भी है। स्टैटिक कहने का तात्पर्य यह है कि विषयों के ऐसे भाग जो परिवर्तित नहीं होते, अर्थात उनके कंसेप्ट, उनकी अंडरस्टैंडिंग। जब डायनामिक भाग हम कहते हैं तो विषयों का वो पैटर्न, वो प्रवृत्तियां जो लगातार बदलते रहती है या फिर वर्तमान में उसकी क्या ट्रेंड चल रहे हैं, क्या एनालिसिस है, उस पर आधारित जब बात की जाती है। और इसी स्टैटिक और डायनेमिक पोर्शन को, अप्रोच को ध्यान में रखते हुए नेशनल इनकम टॉपिक को दो हिस्सों में बांट दिया गया। आप देखे होंगे कि जब हमने पहले भाग पर प्रश्न दिए थे तो वो स्टैटिक पोर्शन को कवर कर रहा था, जहां पर हमने GDP, GNP, NNP, per capita income जैसे टॉपिक की परिभाषा आपसे पूछी। फिर उसके बाद जीडीपी, जीएनपी जैसे अवधारणाओं के मध्य अंतर, स्थिर भाव और प्रचलित भाव जैसे अवधारणाओं पर प्रश्न और कारक लागत, बाजार लागत जैसे अवधारणाओं पर प्रश्न आपसे पूछा गया। इस वीडियो पर और इस सेकंड भाग पर हम डिस्कस करेंगे इंडियन इकोनॉमी के डायनामिक पोर्शन से संबंधित प्रश्न। मुख्य रूप से यहाँ पर आपको तीन प्रश्न देखने को मिले होंगे। पहला जो प्रश्न था वो विशियस साइकिल और वर्चुअस साइकिल ऑफ इकोनॉमी, अर्थात अर्थव्यवस्था के सदचक्र और दुष्चक्र से आप क्या समझते हैं। जो दूसरा प्रश्न था वो संबंधित था कि अभी जो वर्तमान में अर्थव्यवस्था की गिरती हुई हालत दिख रही है या आर्थिक मंदी जो है उसके पीछे विभिन्न कारण क्या थे, और अगर इस गिरती हुई अर्थव्यवस्था को हमें फिर से अपने मार्ग पर लेकर आना है तो क्या कदम उठाए जाने चाहिए।
इन तीन पिलर्स पर, इन तीन कंसेप्ट पर आधारित तीन प्रश्न आपके सामने रखे गए थे। और जब हम इसी प्रश्न को यहाँ पर डिस्कस करते जाएंगे तो हमारा वो दूसरा उद्देश्य भी पूर्ण हो जाएगा कि इकोनॉमी के आंसर हम कैसे स्टार्ट करें, कैसे फ्रेम करें और कैसे अंत तक लेकर जाएं। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले प्रश्न से। सबसे पहला प्रश्न आपसे पूछा गया था, अर्थव्यवस्था के सदचक्र और दुष्चक्र से आप क्या समझते हैं। देखिए, vicious cycle and virtuous cycle of economy, इस दो शब्दों का मुख्य रूप से प्रयोग, औपचारिक प्रयोग भारत के आर्थिक सर्वेक्षण पर पिछले साल किया गया था। जो आर्थिक सर्वेक्षण 2018-19 था, वहां पर विशियस साइकिल और वर्चुअल साइकिल जैसी यहां पर बात की गई थी। ये बात इसलिए की गई थी कि समझाया जा रहा था कि आगामी पाँच वर्ष पर अगर भारतीय अर्थव्यवस्था को पाँच ट्रिलियन अर्थव्यवस्था का आकार देना है तो उसके लिए हमें किस प्रकार का मॉडल अप्लाई करना होगा अर्थव्यवस्था पर, किस प्रकार का परिवर्तन करना होगा, सुधार करना होगा, जिसके आधार पर हम ये महत्वाकांक्षी लक्ष्य प्राप्त कर सकें। और उसे ही समझाते हुए वर्चुअस साइकिल क्या होता है और विशियस साइकिल क्या होता है, ये भी आर्थिक सर्वेक्षण ने इंगित किया था। तो चलिए, सबसे पहले तो जब हम इस क्वेश्चन के आंसर्स एक्सप्लेनेशन पर आएँ तो हम यह सुनिश्चित कर लें कि इसे लिखने के लिए हमारे पास पर्याप्त अंडरस्टैंडिंग और जानकारी है। वर्चुअस साइकिल या सचक्र नाम से ही इंगित हो रहा है कि किसी प्रकार के सकारात्मकता की बात हो रही है। जब हम वर्चुअस साइकिल ऑफ इकोनॉमी कहते हैं तो वर्चुअस साइकिल ऑफ इकोनॉमी का अर्थ यह है कि पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था या अर्थव्यवस्था के समस्त घटक एक सकारात्मक दिशा की ओर अग्रसर हैं। तो जब आप इस आंसर को लिखेंगे तो आप इन तीन पॉइंट को लिखना ना भूलें। ये एक प्रकार का इंट्रोडक्शन भी है और चूंकि ये जो प्रश्न है, ये प्रश्न आपके तीस शब्दों में और साठ शब्दों में पूछे जाने की संभावना थोड़ी सी कम हो जाती है। इस प्रकार के प्रश्नों के लिए एक अधिक शब्द सीमा यहाँ पर अपेक्षित होती है। तो चलिए, जब हम यहाँ पर देखते हैं कि क्या लिखना होगा, तो सबसे पहला तो यही कि सदचक्र अर्थात अर्थव्यवस्था जब एक सकारात्मक दिशा की ओर अग्रसर हो, ऐसी स्थिति को हम अर्थव्यवस्था का सदचक्र कहते हैं। अब ये जो चक्र है, ये जो साइकिल है, इसे साइकिल क्यों कहा जाता है? इसे साइकिल इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें प्रभाव और कारक दोनों एक ही होते हैं। अर्थात जब आप ऐसा कुछ कहें कि देश में उत्पादन में वृद्धि हो रही है, तो जब आप कारण के पीछे जाएं तब आप देखेंगे कि उत्पादन में वृद्धि के पीछे का कारण भी उत्पादन में वृद्धि होना ही था। और चक्र का मतलब ही यही होता है कि जहां पर स्टार्टिंग पॉइंट और जो एंडिंग पॉइंट होता है वो एक ही जगह पर आकर मिल जाता है। तो आप बताएं कि यह एक सकारात्मक दिशा की ओर अग्रसर अर्थव्यवस्था की स्थिति को दर्शाता है। आप बताएं कि इसे चक्र इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें प्रभाव और कारक दोनों एक ही होते हैं।
अब इस चीज़ पर आगे का जो कंटेंट है उस कंटेंट को समझने के लिए हमें इस फ्लो चार्ट का इस्तेमाल करना होगा। मैंने आपको आंसर लिखते समय जो महत्वपूर्ण बिंदुओं वाला एक वीडियो है उस पर आपको बताया था मैंने कि आपका प्रेजेंटेशन कितना ज़्यादा अच्छा होगा ये सुनिश्चित करता है कि आपको मार्क्स दूसरों की तुलना पर कितना ज़्यादा मिलने वाला है। अब इस प्रश्न का उत्तर जब आप लिखें और आप इस तरीके का प्रेजेंटेशन कर कर अगर समझा दें तो समझने वाले को बहुत ही आसान होगा। तो चलिए इस फ्लो चार्ट का इस्तेमाल करते हैं और फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं। हमने यहाँ पर क्या लिखा है? उत्पादन, श्रम बाजार, आय, गृह, वस्तु बाजार, व्यापार, बचत, वित्तीय संस्थाएं, निवेश, कर, लोकवित्त, सरकार, आयात निर्यात और अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं। ऐसी आशा है कि ये जो हिंदी शब्द लिखे हुए हैं उसका इंग्लिश में अनुवाद आपको पता होगा, जैसे कि वित्तीय संस्थाएं अर्थात फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, बचत, सेविंग, निवेश, इन्वेस्टमेंट, लोकवित्त अर्थात पब्लिक फाइनेंस, और बाकी तो इतने आसान शब्द हैं कि आपको उसको इंग्लिश का मतलब इंग्लिश टर्म पता होगा। तो चलिए, ये जब सदचक्र कहता है तो क्या कहता है? तो सदचक्र का अर्थ ये है कि मान लो देश में अगर उत्पादन बढ़ रहा है, अर्थात वस्तु और सेवाओं के उत्पादन में वृद्धि देखी जा रही है, इसमें अगर वृद्धि देखी जाएगी तो जाहिर सी बात है कि अन्य वस्तु और सेवाओं का उत्पादन अगर हो रहा है तो रोजगार के अवसर भी हमको बढ़ते हुए दिखेंगे, अर्थात प्रोडक्शन इंक्रीज हो रहा है। ये एक पॉजिटिव साइन है। उस पॉजिटिव साइन के साथ साथ हमें एम्प्लॉयमेंट में भी ग्रोथ देखने को मिल सकता है, और अगर रोजगार में वृद्धि यहाँ पर हो रही है अर्थात नागरिकों की आय में भी वृद्धि की हम संभावना देख सकते हैं। जब हमने ये देखा कि उत्पादन के बढ़ने से रोजगार बढ़ा, लोगों की आय बढ़ी, तो एक प्रकार से आप समझ रहे होंगे कि उत्पादन एक कारक बना जिसका रोजगार का बढ़ना और आय का बढ़ना एक परिणाम के रूप में परिलक्षित हो रहा है। आय बढ़ने से वस्तु बाजार पर डिमांड बढ़ेगी अर्थात मांग बढ़ेगी, और मांग बढ़ने से पुनः उत्पादन बढ़ेगा। और चक्र हमने क्यों कहा वो आप यहीं से समझ सकते हैं कि उत्पादन के बढ़ने से रोजगार बढ़ा, रोजगार के बढ़ने से आय बढ़ी, आय के बढ़ने से मांग बढ़ी बाजार में, और मांग के बढ़ जाने से पुनः उत्पादन बढ़ा। क्योंकि अगर मांग बढ़ेगी अर्थात वस्तु और सेवाओं को लोग खरीदेंगे तो ये जो व्यापार वर्ग है अर्थात जो उत्पादन करता है उनके पास वो पर्याप्त संसाधन आ जाएंगे कि इस मांग की पूर्ति करने के लिए वो पुनः वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन करेंगे। तो इस प्रकार से आपने देखा कि एक साइकिल यहाँ पर बनता हुआ दिखता है। जब हम इस दूसरे साइकिल पर आए कि लोगों की आय जब बढ़ी तो बाजार में मांग तो बढ़ना यहाँ पर संभावित है ही, साथ ही उनकी आय जब बढ़ती है तो उनका बचत भी यहाँ बढ़ता हुआ सामान्य रूप से दिखता है। जब यहाँ पर बचत बढ़ता है अर्थात वित्तीय संस्थाओं के पास में राशि ज़्यादा आती है तो निवेश के लिए उधार में भी वो राशि ज़्यादा बढ़ाने लगते हैं। और जाहिर सी बात है कि अगर बाजार में मांग है तो व्यापार वर्ग को उत्पादन करने के लिए निवेश में राशि चाहिए और निवेश के लिए राशि मिलेगी वित्तीय संस्थाओं से, और वित्तीय संस्थाओं के पास में राशि ये पहुंचती है लोगों की आय से ही। अर्थात ये दूसरा साइकिल भी आपको बनता हुआ दिख रहा होगा कि उत्पादन से लोगों की आय, बचत, निवेश और पुनः उत्पादन, अर्थात प्रभाव और कारक दोनों एक ही बिंदु पर हमें देखने को मिल रहा है। जब हम तीसरे साइकिल पर आए तो लोगों की आय जब बढ़ती है तो सरकार के राजस्व में भी समान रूप से वृद्धि देखने को मिलती है, क्योंकि लोगों की जब आय बढ़ती है तो आयकर अर्थात अन्य प्रत्यक्ष कर भी यहाँ पर अदा करेंगे, और साथ ही जब वस्तु और सेवाओं का क्रय करेंगे तो भी सरकार को अप्रत्यक्ष कर, उदाहरण के तौर पर जीएसटी जैसे कर सरकार को अदा करेंगे। सरकार की आय बढ़ जाने से सरकार के व्यय में भी वृद्धि संभावित होती है और पुनः ये साइकिल काम करने लगती है। लोगों की आय से ही अगर बढ़ेगी तो देश में इंपोर्ट भी बढ़ने की संभावना बनती है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार जब ओपन होता है तो हमारा एक्सपोर्ट जब बढ़ेगा, अर्थात हमारे देश में उत्पादित वस्तुएं जब विदेशों में जाकर बिकेगी तो हमारा निर्यात भी बढ़ता जाएगा। अब जब वर्चुअस साइकिल आपको बोला जाए तो यही वो फ्लो चार्ट है, और इस फ्लो चार्ट की ये सारी जो एरो है जो अपवर्ड साइड में दिख रही है, ये अर्थव्यवस्था के सारे पैरामीटर को पॉजिटिव साइड में आपको दर्शा रही है। अर्थात ये सारे ही जो घटक हैं, इनका जो एरो ऊपर की ओर दिख रहा है कि उत्पादन के बढ़ने से सारे यहाँ पर कंपोनेंट बढ़ रहे हैं और सारे कंपोनेंट बढ़ने से फिर से उत्पादन बढ़ेगा, ये सदचक्र दर्शा रहा है अर्थव्यवस्था की, अर्थात अर्थव्यवस्था एक सकारात्मक दिशा की ओर अग्रसर यहाँ पर दिख रही है। तो जब आप यहाँ पर अर्थव्यवस्था के सदचक्र समझाएं और आपने यहाँ पर इस जो बेसिक इंट्रोडक्शन खत्म कर लिया, तब आप यहाँ पर इस जो आपने अभी तक समझा उसे आप यहाँ पर लिख सकते हैं। आप शब्दों में भी लिख सकते हैं, आप इस तरीके का फ्लो चार्ट का भी प्रयोग कर सकते हैं और साथ ही साथ आप सिर्फ एरो डायग्राम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पर, उदाहरण के तौर पर आप ऐसा लिख दें कि प्रोडक्शन के बढ़ने से लोगों की रोजगार में वृद्धि हो रही है, एम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है, एम्प्लॉयमेंट के बढ़ जाने से इनकम बढ़ रही है, इनकम के बढ़ जाने से मार्केट में डिमांड भी बढ़ता हुआ दिख रहा है और डिमांड के बढ़ जाने से इन्वेस्टमेंट में वृद्धि दिखेगी और इन्वेस्टमेंट से फिर से प्रोडक्शन बढ़ता हुआ दिखेगा। इस तरीके से भी आप क्रिएटिविटी अपनी दिखा सकते हैं प्रेजेंटेशन के माध्यम से। इस तरीके का आंसर लिखा है Discussion Community पर, मैं नाम देख लूँ, कैलाश साहू और अभिषेक पुरी ने। उन लोगों का ये जो रिप्रेजेंटेशन है एरो डायग्राम और फ्लो चार्ट का, वो काफ़ी बेहतर है, काबिल तारीफ है। आप वहाँ पर जाकर इसे देख सकते हैं कि किस तरीके से उन्होंने अपनी इस क्रिएटिविटी को उकेरा है शब्दों में। तो चलिए, इस तरीके से हमारा वर्चुअल साइकिल भी समाप्त होता है। अब बात करते हैं कि हम विशियस साइकिल को जब लिखें तो विशियस साइकिल क्या होता है। अब जब आप विशियस साइकिल अर्थात अर्थव्यवस्था के दुष्चक्र को समझाएं तो इसी चार्ट का आप उपयोग कर सकते हैं, बट वहां पर कुछ चीज़ें आपको परिवर्तित करनी होगी और वो परिवर्तन क्या करना होगा।
दुष्चक्र नाम से ही समझ में आ रहा है कि किसी नकारात्मकता की बात हो रही है। तो आप क्या कहेंगे, ये जो सकारात्मक दिशा आपने सदचक्र के लिए लिखा था, यहाँ से आप इसे हटा देंगे और यहाँ पर आप लिख देंगे कि जब अर्थव्यवस्था की स्थिति नकारात्मक दिशा की ओर अग्रसर होती हुई दिखे, उस स्थिति को हम अर्थव्यवस्था के दुष्चक्र की स्थिति कहते हैं। आप यहाँ पर सदचक्र जो लिखा हुआ है इसे दुष्चक्र कर लें। अब यहाँ पर बाकी सारी जो चीज़ें हैं वो एज it is रहेंगी कि दुष्चक्र में भी जो प्रभाव होता है और जो कारक होता है वो समझ नहीं आता, अर्थात आप ये कह सकते हैं कि प्रभाव और कारक दोनों एक ही दिखता है, अर्थात वही कि स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट दोनों एक ही दिखेगा। इस चार्ट में हम उसको समझ लेते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल किसी कारणवश किसी कारणवश देश में उत्पादन धीमा पड़ गया या उत्पादन की जो वृद्धि है वो धीमी पड़ गई और उत्पादन वस्तु और सेवाओं का हमें गिरता हुआ दिखेगा। अब अगर वस्तु और सेवाओं का उत्पादन अगर कम होता जाएगा तो बेशक तौर पर जो रोजगार की संभावना होगी वो रोजगार की संभावना भी हमें यहाँ पर कम दिखेगी और अगर ये स्थिति और गंभीर होते जाएगी तो रोजगार हमें बेरोजगारी में तब्दील होता हुआ दिखेगा, जिससे लोगों की आय में भी कमी देखने को मिलेगी। लोगों के पास में जब पैसे नहीं होंगे, उनकी आय नहीं होगी, तो बाजारों में मांग भी कम दिखेगा, जिस कारण से इस व्यापार जो वर्ग होगा, उत्पादनकर्ता वर्ग जो है, उन्हें लाभ में राशि नहीं मिलेगी और वो पुनः उत्पादन करने से बचेंगे, अर्थात उत्पादन पुनः गिरेगा। तो जिस प्रकार से हमने सदचक्र पर देखा कि बढ़ते हुए उत्पादन ये कारक था और उसका प्रभाव फिर से उत्पादन में वृद्धि ही थी, इस बार हम क्या देख रहे हैं दुष्चक्र पर कि गिरता हुआ उत्पादन एक कारक बना और जिसका परिणाम गिरता हुआ उत्पादन ही बनता है और ये नकारात्मकता की ओर अग्रसर होती हुई अर्थव्यवस्था की शुरुआत है। जब हम दूसरे साइकिल पर आते हैं तो हम देखते हैं कि अगर लोगों की आय नहीं हुई तो जाहिर सी बात है कि बैंकों पर या फिर वित्तीय संस्थाओं पर बचत वाली राशि कम पहुंचेगी और जब बाजारों में मांग नहीं होगी तो लोग निवेश करने से बचेंगे, क्योंकि कोई भी उत्पादन करके उसे फालतू फेंकना नहीं चाहेगा। जब बाजार में मांग नहीं होगी तो निवेश में भी धीमी गति हमको देखने को मिलेगी और निवेश का गिरते जाना फिर से उत्पादन को और नकारात्मकता की गंभीरता की ओर ले जाएगा। लोगों की आय कम हो जाने से सरकार को भी आय कम प्राप्त होगी, सरकार के खर्च भी कम होंगे और इस प्रकार से आप समझ सकते हैं कि दुष्चक्र क्या हुआ। तो पूरी की पूरी इकोनॉमी की ये जो कंपोनेंट है, जो पैरामीटर है, वो सारे ही नेगेटिव साइड में है। ये जो एरो है वो गिरती हुई अर्थव्यवस्था को दर्शा रहा है। तो जब आप दुष्चक्र समझाएं, विशियस साइकिल ऑफ इकोनॉमी समझाएं, तो आप इस इंट्रोडक्टरी शब्दावली का प्रयोग कर लें, नकारात्मक दिशा की ओर अग्रसर होता हुआ अर्थव्यवस्था, प्रभाव और कारक दोनों एक ही दिखेगा और वो किस प्रकार से होगा तो इस फ्लो चार्ट को आप यूज कर सकते हैं समझाते हुए। आप एरो डायग्राम का भी यूज कर सकते हैं, जैसे थोड़ी देर पहले अभी मैंने सद चक्र के परिप्रेक्ष्य में आपके सामने बनाया था। तो ये हो गया विशियस साइकिल ऑफ इकोनॉमी और वर्चुअस साइकिल ऑफ इकोनॉमी से हम क्या समझते हैं।
अब इसी चार्ट पर आधारित हम अगले प्रश्न पर भी पहुंचते हैं और वह प्रश्न ये है कि अभी वर्तमान में जो हमारी आर्थिक मंदी है या फिर गिरती हुई अर्थव्यवस्था है, उसके पीछे विभिन्न कारण क्या थे। इस चीज़ को समझते हुए आप इकोनॉमी पर भी अपनी अंडरस्टैंडिंग काफ़ी बेहतर कर सकते हैं और उस भय से अपने आप को बहुत आसानी से निकाल सकते हैं कि इकोनॉमी के आंसर कैसे लिखें, ये समझ में नहीं आता। क्योंकि अगर आप इस फ्लो चार्ट को ही देखें तो इस फ्लो चार्ट के साथ ही पूरी की पूरी इकोनॉमी का जो कोर होता है वो कवर हो सकता है। जैसे कि अगर आप ये पहले साइकिल की बात करें जहां पर उत्पादन, रोजगार और लोगों की आय, इस पर बात होती है, तो ये पहला साइकिल एक प्रकार का नेशनल इनकम टॉपिक है, जहां पर जीडीपी अर्थात उत्पादन पर बात हुई और लोगों की आय अर्थात प्रति व्यक्ति आय तक आकर कहानी रुकती है। जब हम इस दूसरे साइकिल पर बात करें अर्थात बैंकों के पास बचत, बैंकों से निकल रही राशि, तो इस समय हम जो इकोनॉमी का चैप्टर पढ़ते हैं वो बैंकिंग सेक्टर, हम यहाँ पर पढ़ते हैं मौद्रिक नीति और मुद्रास्फीति इन्फ्लेशन, जो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष दोनों ही तरीके से बैंकिंग सेक्टर से जुड़ा होता है। जब हम तीसरे साइकिल की बात करते हैं तो तीसरे साइकिल को हम पढ़ते हैं राजकोषीय नीति का नाम देकर, फिस्कल पॉलिसी। राजकोषीय नीति का अर्थ यह है कि सरकार की आय और व्यय से संबंधित नीति। जब हम अंतिम साइकिल की पढ़ाई करते हैं जहां पर आयात और निर्यात से संबंधित बात हो रही है, तो ये हमारा टॉपिक हो जाता है भुगतान का संतुलन या फिर किसी भी राष्ट्र का बाहरी दुनिया से क्या आर्थिक गतिविधि या आर्थिक लेन देन यहाँ पर संचालित हो रही है, उससे संबंधित बात की जाती है। तो ये आपका national income, banking, monetary policy, inflation, fiscal policy, balance of payment, इस फ्लो चार्ट पर हमारे इकोनॉमी के वो चार पिलर सीधे तौर पर देखने को मिलते हैं। तो इस तरीके से आप इकोनॉमी को पढ़ेंगे। नेशनल इनकम टॉपिक जब आप पढ़ें तो ध्यान रखें कि नेशनल इनकम टॉपिक पढ़ते समय आपको इन सारे टॉपिक्स पर भी एक प्राथमिक जानकारी होनी चाहिए और अर्थव्यवस्था पर अभी जो करंट में सिनारियो बना हुआ है उसे समझने के लिए भी इस फ्लो चार्ट का आप बहुत ही बेहतर उपयोग कर सकते हैं। तो चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न के एक्सप्लेनेशन पर और इसे और बेहतर तरीके से हमारे उपयोग पर लेकर आते हैं। आर्थिक मंदी के विभिन्न कारण संबंधी प्रश्न में जाते हुए हम ये भी देखेंगे, जैसा मैंने आपको कहा था कि इस वीडियो में हम ये भी देखने वाले हैं कि कैसे इकोनॉमी के आंसर को हम फ्रेम करें और ये जो फ्रेम करना हम सीखेंगे इसी फ्लो चार्ट की सहायता से। तो चलिए हम इस फ्लो चार्ट को थोड़ा सा और मॉडिफाई करें और थोड़ा उस पर अपनी समझ बढ़ाएं। और वह ये है कि जब आपने ये फ्लो चार्ट देखा विशियस साइकिल और वर्चुअस साइकिल समझते हुए, तो इस फ्लो चार्ट को अगर आप एक फॉर्मूला में रखना चाहें तो ये formula C plus I plus G plus X minus M पर सीधे आकर बैठ जाता है। अब ये C plus I plus G plus X minus M क्या है, तो ये जीडीपी निकालने की व्यय विधि का एक इक्वेशन है, एक फॉर्मूला है, जिस पर आधारित प्रश्न हमने पिछले वीडियो में देखा था। तो जैसा कि आप इस फ्लो चार्ट को अगर फॉर्मूले के तौर पर डालना चाहें तो जैसे मैंने कह दिया प्रोडक्शन अर्थात ये जीडीपी, अब ये जीडीपी बना कैसे, तो ये चार एरो आप देख रहे होंगे जो चार अलग अलग पैरामीटर से आकर इस जीडीपी के कारक बन रहे होंगे। जैसे कि यहाँ पर लिख दें अगर आप सी, यहाँ पर लिख दे जी और यहाँ पर लिख दे, सॉरी यहाँ पर लिखें आप आई, यहाँ पर लिखें जी और यहाँ पर लिख दे आप एक्स माइनस एम, अर्थात C plus I plus G plus X minus M, ये चार कंपोनेंट मिलकर जीडीपी बनाते हैं, जो इक्वेशन हमने यहाँ पर लिख दिया है। अब ये इक्वेशन समझना क्यों ज़रूरी, क्योंकि इस इक्वेशन की सहायता से ही आप अर्थव्यवस्था पर जो भी स्थिति बनी हुई है उसका बेहतर विश्लेषण कर पाएंगे और साथ ही साथ उसका समाधान भी अच्छे तरीके से स्पष्ट कर पाएंगे। तो इसलिए हम इस फ्लो चार्ट को थोड़ा और मॉडिफाई कर दिए कि ये किस इक्वेशन के तौर पर आप देख रहे होंगे, C plus I plus G plus X minus M. अब हमारा प्रश्न क्या था? प्रश्न ये था कि आर्थिक मंदी के अभी वर्तमान में जो आर्थिक मंदी हम देख रहे हैं उसके विभिन्न कारण क्या हैं। अब हम ऐसा अज्यूम करते हैं कि हमको कुछ भी चीज़ नहीं पता है, सिर्फ हमें पता है तो ये फ्लो चार्ट, ये फ्लो चार्ट किस प्रकार से ये पॉजिटिव साइड में जाता है, किस प्रकार से ये नेगेटिव साइड में जाता है, सिर्फ हमें इसी की प्राथमिक जानकारी है। अब इसी प्राथमिक जानकारी के आधार पर हमें प्रश्न का उत्तर लिखना है, अर्थात हमें अपने आप को इतना टैलेंटेड या इतना स्किल्ड कर लेना है कि हमें इकोनॉमी का अगर कोई एक टॉपिक का बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं भी पता है तो भी हम उसका एक तार्किक उत्तर लिखकर आएँ, क्योंकि सामान्य रूप से यही पूछा जाता है छात्रों के द्वारा कि अगर हमें ज़्यादा नहीं पता किसी प्रश्न के बारे में तो क्या उसको छोड़कर आ जाना चाहिए। तो मैंने आपको पहले भी बताया है कि हम तार्किक उत्तर वहाँ पर लिखें, उससे संबंधित लिखें तो मार्क्स बेशक हमको मिल ही जाएगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को अगर आप डील करें तो कैसे डील होगा। हमने यहाँ पर देखा आर्थिक मंदी, तो पहले तो एक दो लाइन पर आप ये आर्थिक मंदी की स्थिति को क्या है वो स्पष्ट कर दें। जैसे कि आप ये कह दें कि जब हमने 2019-20 के वित्तीय वर्ष के जो द्वितीय त्रैमासिक जो समय अवधि थी सेकेंड क्वार्टर पर, हमने वहां पर जीडीपी ग्रोथ रेट 4.5% हमने देखा। यह 26 तिमासियों का सबसे न्यूनतम वृद्धि दर हमको दिखा था 2019-20 का द्वितीय त्रैमासिक समय अवधि, आप ये इसमें कह सकते हैं जुलाई से सितंबर तक का। और ठीक इसके पहले की जो त्रैमासी थी उसमें हमने 5% देखा था, जो 6 सालों में सबसे न्यूनतम थी। तो इस तरीके से आपने पहले लाइन पर एक इंट्रोडक्शन डाल दिया, उस इंट्रोडक्शन पर आपने वो आर्थिक मंदी की स्थिति को स्पष्ट कर दिया कि आर्थिक मंदी है, उसके पीछे ये फैक्ट है, ये आंकड़े हैं, इस बात को सत्य साबित करने के लिए। अब ये आर्थिक मंदी हमने बता दिया। अब कारण पर पूछते हैं तो निम्न कारण हो सकते हैं। तो आप वहां पर क्या लिखेंगे कि आर्थिक मंदी के जो निम्न कारण हैं, तो सबसे पहला, अब बात यह आती है कि जब हम यहां पर पॉइंट लिखें, जब हम वहां पर उत्तर लिखें, तो मैंने आपको क्या बताया था कि पैराग्राफ और पॉइंट वाले विवादों पर नहीं फंसना है। हमें यह सुनिश्चित करना है कि कोई भी एक प्रश्न किस तरीके से बेहतर तरीके से रखा जा सकता है।
पॉइंट वाले उत्तर या पॉइंट वाला जो तरीका होगा वो कारण, समाधान, महत्व, इन सारे जो प्रश्न की शब्दावली होगी उसे काफी अच्छे तरीके से आप पॉइंट में रख सकते हैं। क्योंकि जब आपसे कारण पूछा जा रहा है तब जितना ज़्यादा आप पॉइंट वहां पर लिखेंगे अर्थात उतने कारण आपको पता है। तो इसलिए आप इस उत्तर का जो सही तरीका प्रेजेंटेशन का होगा वो आप पॉइंट फॉर्मेट पर रखें। तो आपने पहले एक दो लाइन पर डिफाइन कर दिया आर्थिक मंदी पर कि क्या स्थिति है, और उसके बाद अब चले आ गए कि निम्नलिखित कारण हैं। निम्नलिखित कारण जब आप कारणों को यहां पर व्याख्या करें तो यह भी ध्यान रखें कि जो सबसे मेजर प्रॉब्लम होगा, मेजर रीजन होगा, वो सबसे पहला पॉइंट बनना चाहिए, क्योंकि पॉइंट्स की प्राथमिकता भी आपके उत्तर पर जांचकर्ता की रुचि बनाता है। तो चलिए सबसे पहले और सबसे प्राथमिक जो यहां पर हमें कारण देखने को मिला आर्थिक मंदी का, वो था बाजार में मांग की कमी। अब देखिए, अब हमने क्या देखा कि ये मांग की कमी यहां पर बाजार में दिख रही है। उपभोग में मांग की कमी या फिर कंजप्शन में जो डिमांड है वो कम है। कंजप्शन अर्थात आप सीधे तौर पर यह समझ सकते हैं कि जो निजी लोग हैं, हम, हमारे और आपके जैसे लोग, वो अपने निजी खपत के लिए जो वस्तुएं को क्रय करते हैं बाजार से, वो उस पर जो प्रवृत्ति है वो धीमी पड़ गई है। अर्थात आसान भाषा में लोग वस्तुएं नहीं खरीद रहे हैं या पहले की तुलना पर कम खरीद रहे हैं। तो मांग की कमी हो जाने से, अब मैंने आपको विशेष साइकिल बताया था कि इस गिरती हुई जीडीपी ग्रोथ रेट के पीछे का कारण क्या है, मांग की कमी, इसलिए उत्पादन गिर रहा है। अब हमने यहां पर अब पहला पॉइंट लिख दिया मांग में कमी। पहला पॉइंट जब हमने मांग पे कमी लिख दिया तो अब उस पॉइंट को दो लाइन पर हमें एक्सप्लेन करना होगा। हमें बताना होगा कि ये मांग पर कमी क्यों आई, जिस कारण से जो हमारी आर्थिक वृद्धि है वो धीमी हुई या हम आर्थिक मंदी की ओर अग्रसर हो गए। तो इसके पीछे आप कारण बता सकते हैं विमुद्रीकरण और जीएसटी। अब एक और आप लोगों के लिए जानकारी, निखत मैडम के किसी वीडियो पर यह पूछा गया था कमेंट सेक्शन पर कि जब हम किसी सरकारी योजनाओं के बारे में लिख रहे हैं और उसकी कुछ खराबी हमें पता हो तो क्या उसकी आलोचना कर सकते हैं क्या? तो देखिए, इस पर आपको थोड़ा स्पेसिफिक होना होगा। जब भी आप सरकारी योजनाओं के बारे में बात कर रहे हो तो आप उसकी, जब आप उसकी आलोचना कर रहे हो अर्थात उसके आप नेगेटिव पॉइंट्स लिख रहे हो, तो बिल्कुल आप ऐसी आप स्टेप उठा सकते हैं, आप आलोचना कर सकते हैं, लेकिन आपकी भाषा बिल्कुल मर्यादित होनी चाहिए। आपकी भाषा की शैली इस प्रकार से होनी चाहिए कि वो एक सिविल सर्वेंट के लॉजिकल वहां पर एनालिसिस दिखे, किसी एक्टिविस्ट की या किसी विपक्ष की या किसी विरोधी की शब्दावली वहां पर ना हो। आप इस तरीके की शब्दावली ना करें कि ये सारी चीज़ें जीएसटी, डिमोनेटाइजेशन जो आई वो सब फालतू है, बर्बाद है, बेकार है।
इस, इस तरीके की आप शब्दावली के प्रयोग से परहेज करेंगे। आप बताएंगे कि जब ये सुधार किए गए, ये सुधार जो लाए गए हैं, चूंकि ये सुधार बहुत ही व्यापक स्तर पर किया गया, एक बहुत बड़े पैमाने पर लाया गया, जिसमें अर्थव्यवस्था के बहुत सारे कंपोनेंट क्या हुए, प्रभावित हुए, और जब इतना बड़ा कदम उठाया जाएगा तो कुछ अल्पकालिक यहाँ पर नकारात्मक प्रभाव भी देखे जाएंगे। लेकिन ये न-, अल्पकालिक नकारात्मक प्रभाव इस तरीके को निष्कर्ष, इस निष्कर्ष पर नहीं आएंगे कि ये योजना ही गलत है। हम उसके इम्प्लीमेंटेशन पर अगर और ज़्यादा यहाँ पर इनपुट डालें और लॉजिकल अगर वहाँ पर इम्प्लीमेंट करें तो इसके नकारात्मक प्रभाव से हम जल्दी निकलकर उस उद्देश्य की तरफ पहुँच सकेंगे जिस उद्देश्य को देखकर ये योजनाएं लाई गई। तो इस प्रकार से आप सरकारी योजनाओं को एक मर्यादित, एक सकारात्मक तौर पर प्रेजेंट कर सकते हैं, उसकी आलोचना कर सकते हैं। तो चलिए, हमने क्या कहा, पहला पॉइंट मांग में कमी, कारण विमुद्रीकरण और जीएसटी जैसे योजनाओं का लाना। अब देखिए, अब मन में यह सवाल आता है कि मांग में जो कमी हो गई, ये जीएसटी डिमोनेटाइजेशन लाए तो काफ़ी अरसा हो गया, मतलब कि अरसा नहीं, मतलब हाल ही में लाया गया, 2016 में 8 नवंबर की तारीख को डिमोनेटाइजेशन आया और जुलाई 2017 में जीएसटी आया और उसका प्रभाव अभी 2019-20 तक दिख रहा है। तो बिल्कुल दिख रहा है, क्योंकि इस साल के आर्थिक सर्वेक्षण ने यह स्पष्ट किया है कि जो भी इकोनॉमी की कंडीशन होती है अभी वर्तमान में, उसके पीछे जो कहानी होती है वो 3-4 साल पहले ही शुरू हो चुकी होती है। अर्थात अगर मांग में कमी 3 साल पहले हमें देखने को मिल रही है तो उसका वास्तविक तौर पर असर हमें देखने के लिए 1-2 साल 3 साल हमें और इंतज़ार करना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर इस चीज़ को समझें। मांग में कमी, क्योंकि विमुद्रीकरण और जीएसटी जब आए तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर हलचल मची। देखते हैं फॉर एग्जांपल, जैसे कि जब डिमोनेटाइजेशन हुआ तो लोगों के पास में पैसे तो थे, लेकिन वो पैसे कहाँ चले गए, बैंकों में चले गए, तब्दील हो गए। और जब बैंकों के पास वो पैसे चले गए तो बहुत ज़्यादा तरलता की यहाँ पर कमी हो गई, लिक्विडिटी क्रंच हो गया। लोगों को एक लंबी कतार पर खड़े होने के बाद राशि मिलती थी और वो भी एक सीमित राशि ही मिलती थी। इस सीमित राशि का प्रयोग बेशक तौर पर लोग अपने लग्जरियस आइटम पर खर्च नहीं करेंगे और एकदम अति आवश्यक वस्तुओं के क्रय पर ही करेंगे, जैसे खाने पीने की वस्तुएं। तो इस जीएसटी, सॉरी, इस डिमोनेटाइजेशन के आने के बाद लोगों के पास नकदी की कमी हो गई, जो कि हमने यहाँ पर लिखा कि नकदी की कमी हो गई और अति आवश्यक वस्तुओं को ही सिर्फ खरीद रहे थे, और जिस कारण से बाजार में जो डिमांड है वो हमें कम होता हुआ दिखा, जिसकी वजह से जो हमारी जीडीपी ग्रोथ रेट 7-8% तक चल रही थी वो गिरकर अभी वर्तमान पे 5 और 4.5% के आसपास पहुंच गई है।
दूसरा, आप यहाँ पर कारण इस मांग की कमी का यह भी बता सकते हैं कि जब जीएसटी जैसी योजनाएं लाई गई और डीमोनेटाइजेशन जैसा आया तो जो छोटे उद्योग थे, जो बहुत ज़्यादा नकदी पर निर्भर हुआ करते थे, उनके व्यापार पर, उनके उत्पादन पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा। उनके प्रभाव पड़ जाने से उनके उत्पादन पर प्रभाव पड़ा, उनके योजनाओं पर प्रभाव पड़ा और काफ़ी लोग बेरोजगार भी होते हुए दिखते हैं। बेरोजगारी की समस्या लोगों की कम होती हुई आय पर परिलक्षित होगी और लोगों की आय कम अगर हो जाती है तो फिर से मांग पर कमी, उत्पादन पर कमी और ये सारी चीज़ यहाँ पर आपको विशेष साइकिल बनता हुआ दिखेगा। तो जो सबसे प्रमुख कारण अभी गिरती हुई अर्थव्यवस्था के पीछे देखा जा रहा है वो है मांग पर कमी। उस मांग पर कमी के पीछे का कारण जो प्रमुख हमें देखने को मिलता है वो ऐसी योजनाओं का अल्पकालिक नकारात्मक प्रभाव है जो योजना दो तीन साल पहले लागू किए गए थे। अब जो अगला यहां पर आप कारण लिखे, कारण ये होगा, अब यहीं से आप कनेक्ट करेंगे, कारण होगा निवेश पर। देखिए, जब मार्केट में डिमांड कम हो गया, हम इसी, इसी साइकिल पर चलते हैं, जब डिमांड कम हो गया तो जब डिमांड कम हो जाएगा तो जाहिर सी बात है कि निवेश में भी कमी देखी जाएगी। और भारत के परिप्रेक्ष्य में तो ये सीधे तौर पर एक दूसरे से जुड़े होते हैं, क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था या Indian economy consumption based economy है। भारत की जीडीपी का लगभग 60 से 65% हिस्सा ऐसे वस्तुओं के द्वारा होता है जो निजी खपत के लिए उपयोग में लाए जाते हैं। और अगर इसी पर हमें धीमा गति देखने को मिले तो लोग निवेश करने से भी हिचकिचाएंगे। तो निवेश में कमी हो गई क्योंकि मांग में कमी थी, हमने इसी पॉइंट से इसको कनेक्ट किया, ये निवेश हमने कनेक्ट कर दिया उत्पादन के गिरने के पीछे का एक कारण। अब निवेश के कम हो जाने का सिर्फ क्या एक मांग कारण था? तो नहीं, और भी कुछ कारण थे और उसमें से एक प्रमुख कारण है बैंकों की एनपीए की समस्या। बैंकों पर आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा एनपीए की समस्या है, बहुत सारे पैसे ऐसे हैं जो विलफुल डिफॉल्टर्स लेकर चले गए हैं और बैंकों को लौटा नहीं पा रहे हैं। और जब बैंकों के पास में राशि नहीं होगी लेकिन जमाकर्ता को लौटाना तो बाध्य है, तब क्या करेंगे, बची हुई राशि पर ही उनको ब्याज की दरों को बढ़ाना पड़ेगा। बढ़ती हुई ब्याज की दर निवेशकों को थोड़ा सा रोक देंगे, क्योंकि बढ़ती हुई ब्याज दर अर्थात उधार में लेने वाली राशि जिसका उपयोग करके वो निवेश करते वो बहुत ही महंगा मिल रहा है, और अगर वो महंगा मिल रहा है तो वो सस्ती ब्याज दर होने का इंतजार करेंगे। तो एक तो बाजार में मांग की भी कमी है जिसके कारण से निवेश रुक रहा है, दूसरी बैंकों की एनपीए की समस्या है जिसके कारण जो निवेशक है वो बैंकों से उधार लेने से भी बच रहे हैं। तो आप इस इक्वेशन पर समझ सकते हैं कि जीडीपी जो भारत की होती है अगर उसका कंजप्शन डाउन होता है तो सीधे तौर पर कंजप्शन बेस्ड इकोनॉमी का इन्वेस्टमेंट आई कंपोनेंट भी उसी के साथ में जुड़ा होता है। कंजप्शन वाला फॉर्मेट अगर हमारा डाउन होता हुआ दिखेगा तो निवेश भी हमारा धीमा होता हुआ दिखेगा। अब यहां पर एक और कारण निवेश में कमी देखी जा सकती है, वो है मुद्रास्फीति और मौद्रिक नीति।
अभी हमने देखा कि जो सीपीआई है वो सात प्रतिशत के जो रेंज है उसको भी पार कर चुका है और मुद्रास्फीति की जो एक हेल्दी रेंज है वो सीपीआई का फोर प्लस माइनस टू परसेंटेज देखने को मिलता है। और मुद्रास्फीति अभी सात प्रतिशत का हो जाना अर्थात इसे एक अच्छी हेल्दी इन्फ्लेशन रेट में लाने के लिए आरबीआई या फिर मौद्रिक नीति समिति को ऐसी मौद्रिक नीति बनानी पड़ेगी जिसमें बाजार में मुद्रा की आपूर्ति को कम किया जाए और ये कम करना अर्थात बैंकों को फिर से ब्याज दरों को बढ़ाना पड़ेगा। अर्थात निवेशकों को निवेश करने के लिए जो भी उपयुक्त तो वातावरण चाहिए वो नहीं मिल रहे हैं, ना तो मांग अच्छा है, ना तो बैंकों की ब्याज दरें सस्ती हो रही हैं, कारण मुद्रास्फीति भी है और कारण एनपीए की समस्या भी है, जिस कारण से इस निवेश की धीमी गति इस गिरती हुई अर्थव्यवस्था या आर्थिक मंदी का भी एक महत्वपूर्ण कारण बन जाता है। कंजप्शन पर या फिर डिमांड पर कमी, इन्वेस्टमेंट पर कमी, ये दोनों पॉइंट को हमने यहाँ पर बता दिया। ये इसी फ्लो चार्ट पर हम कनेक्ट कर रहे हैं। चलिए अब अगले कारण पर भी आते हैं कि अगला कारण क्या होगा। हमने यहाँ पर ये दो कारण देख लिए, सी और आई। अब हमारे सामने जी अर्थात सरकार की कुछ यहाँ पर भूमिका होगी और एक्स माइनस एम या फिर आयात निर्यात की भी कुछ भूमिका से संबंधित बात करना होगा, जिसके कारण आर्थिक मंदी का एक कारण बनता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आयात निर्यात पे। हमने ये देखा कि देश की जीडीपी को बढ़ाने के लिए निर्यात भी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका बनाता है। तो निर्यात के कारण भी जो हम अर्थव्यवस्था की वृद्धि देख सकते थे वो हम नहीं देख पा रहे हैं। चलिए, तो हमारा यहाँ पर एक्स माइनस एम कंपोनेंट के कारण भी आर्थिक मंदी कैसे हो रही है वो भी हमने देख लिया। अब आते हैं जी या सरकार पर। सरकार देश की आर्थिक वृद्धि को बढ़ा सकती है अपने खर्चों के द्वारा, लेकिन सरकार का जो मुख्य उद्देश्य है, सरकार का मुख्य उद्देश्य राजस्व व्यय करना होता है। राजस्व व्यय जिसमें समाज कल्याणकारी योजनाएं सम्मिलित होती हैं। देश की जीडीपी को बढ़ाने का जो यहाँ पर मुख्य अगर भार देखा जाए तो देश के निजी क्षेत्रों पर होता है, और इसी दोनों का पैरेललिज्म पर अर्थात सरकार की समाज कल्याणकारी यहाँ पर प्रवृत्ति और निजी क्षेत्रों की आर्थिक वृद्धि के लिए महत्वपूर्ण भूमिका जब दोनों साथ में कार्य करती हैं तो हमें, हम इसे मिक्स्ड इकोनॉमी का स्ट्रक्चर कहते हैं। तो गवर्नमेंट के पास में थोड़ी तो रेवेन्यू की भी कमी आ रही है, क्योंकि अगर हम देखें तो जीएसटी के आने के बाद बहुत सारे यहाँ पर कर सुधार होने के बाद राज्यों और केंद्रों के बीच में राजस्व के विवाद को लेकर कई बार ऐसे न्यूज़ में हमारे सामने बातें आती हैं कि सरकार के पास में जितना अपेक्षाकृत यहाँ पर राजस्व होता था मुख्य रूप से कर से, वो कम हो रहा है। और अगर वो कम हो रहा है तो बेशक तौर पर सरकार को खर्च भी यहाँ पर सीमित करने होंगे, और अगर खर्च सीमित नहीं करेगी सरकार तो सरकार की राजकोषीय घाटे में भी वृद्धि होगी, और फिर उसके बाद अर्थव्यवस्था पर एक और समस्या आ सकती है जो मुद्रास्फीति और कमजोर रुपया के रूप में भी हमको देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से देश की जो आर्थिक मंदी है उस मंदी के पीछे जो विभिन्न कारण हैं हमने यहाँ पर देख लिया। एक कारण उसमें और है जो अभी बहुत ज़्यादा आर्थिक सर्वेक्षण पर उसे महत्व दिया गया है वह है नकारात्मक प्रभाव, नकारात्मक वातावरण। देखिए, सरकार की योजना, सरकार की योजनाओं पर विश्वास ना होना, कुछ देश की ऐसी स्थिति का बन जाना जिससे निवेशक, चाहे वो घरेलू निवेशक हों, चाहे अंतर्राष्ट्रीय या फिर बाहरी निवेशक हों, उन सब के बीच में एक नकारात्मक फीलिंग, एक नेगेटिव, अ, सेंटिमेंट्स बना हुआ है और उन्हें ऐसा लग रहा है कि अभी जो वर्तमान की स्थिति देश की दिख रही है, इसमें निवेश कर जाने से, इसमें निवेश करने से जितना लाभ हम सोच रहे हैं उतना ना मिलेगा, वो किसी और अर्थव्यवस्था पर निवेश करने से मिल जाएगा। तो इस नेगेटिव इन्वायरमेंट का भी एक महत्वपूर्ण भूमिका बनती है देश की जीडीपी को धीमा कर देने से। तो अगर हम इसका एक सार देखें तो हमने इस फ्लो चार्ट पर क्या देखा, हमने देखा कि जीडीपी कैसे होता है, तो बाजार में मांग, निवेश, सरकार के द्वारा खर्च और निर्यात के द्वारा, इन चारों ही कंपोनेंट के जोड़ से बनता है जीडीपी। और अगर जीडीपी गिर रहा है अर्थात ये सारे कंपोनेंट पर कुछ प्रभाव पड़ रहा होगा, जैसे हमने विशियस साइकिल पर देखा, हमने देखा मांग में कमी, तो मांग में म-, कमी के पीछे का कारण भी हमने देख लिया। हमने देखा निवेश में कमी, तो निवेश के पीछे का भी कारण देख लिया। सरकार और निर्यात में भी हमने कारण देख लिया। तो इतने सारे कारण लिखकर आप बहुत ही आसानी से, बहुत ही अच्छे शब्दों में ये बता सकते हैं कि आर्थिक मंदी क्यों हो रही है। चलिए, अब इस तरीके, इसी फ्लो चार्ट की सहायता से क्या अन्य भी हम यहाँ पर उत्तर लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए आपसे पूछ लिया जाए मुद्रास्फीति के नकारात्मक प्रभाव, तो मुद्रास्फीति के नकारात्मक प्रभाव भी आप ऐसे ही लिख सकते हैं। कैसे? क्योंकि अगर मुद्रास्फीति बहुत ज़्यादा हो जाती है अर्थात लोगों की क्रय शक्ति में गिरावट आती है। क्रय शक्ति में गिरावट का अर्थ यह है कि बाजार में मांग की कमी, और जैसे ही मांग की कमी आपने बता दिया, मुद्रास्फीति के कारण आप पूरी की पूरी वहां पर इकोनॉमी की जो नेगेटिव कंडीशन बन सकती है ड्यू टू इन्फ्लेशन, वो भी आप बहुत आसानी से वहां पर रख सकते हैं। ठीक उसी प्रकार से उच्च राजकोषीय घाटा का प्रभाव क्या पड़ेगा, कर सुधार का क्या प्रभाव पड़ेगा, ये सारी चीजें आप यहां पर डाल सकते हैं, लिख सकते हैं सिर्फ इस फ्लो चार्ट के माध्यम से। तो अब से आप ये बिल्कुल भी अपने दिमाग से निकाल दें कि इकोनॉमी का आंसर कैसे स्टार्ट करें, समझ नहीं आता, इकोनॉमी को हम आगे बढ़ाएं कैसे, समझ नहीं आता। आप इस फ्लो चार्ट को याद रखें। जब भी आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, चाहे कुछ सकारात्मक प्रश्न होगा कि ऐसा हो रहा है या कुछ अच्छा हो रहा है तो क्यों हो रहा है, आप कोई एक कारण भी खोजिए यहां से और उत्पादन को बढ़ा दीजिए। और उत्पादन के बढ़ते ही रोजगार का बढ़ जाना, लोगों की आय बढ़ जाना, बाजार में मांग बढ़ जाना, बचत, निवेश, ये सारी चीजों को बढ़ा देना, ये आपको तरीका वहां पर अप्लाई करना होगा। और जब कुछ नेगेटिव वहां पर पूछा जाए, जैसे कि ये एक क्वेश्चन था कि आर्थिक मंदी के विभिन्न कारण, तो यहां पर भी आप कोई एक कारण पकड़िए। जैसे हमने यहां पर पकड़ लिया था डिमांड, हमने देखा कि जीडीपी गिर रही है, डिमांड कम है, और उसके बाद हमने वो सारे कारण इस फ्लो चार्ट के माध्यम से निकाल लिए, जिसकी वजह से अभी हमारे देश की आर्थिक वृद्धि धीमी है।
तो चलिए इस प्रकार से ये प्रश्न भी आपका समाप्त हुआ और साथ ही मैं ऐसा उम्मीद करता हूं कि इकोनॉमी के आंसर को फ्रेम कैसे किया जाए वो इस फ्लो चार्ट के माध्यम से आप बहुत अच्छे से सीख गए होंगे और इसे और परफेक्शन पर लाने के लिए आपको वही सबसे महत्वपूर्ण बात मैं कहूँगा कि प्रैक्टिस करते रहना होगा निरंतर। अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर और अंतिम प्रश्न है ये। और ये प्रश्न जो अभी तक हमने दो प्रश्नों को समझा, जैसे कि विशियस साइकिल, वर्चुअस साइकिल, तो हमने प्राथमिक जानकारी देखी। उसके बाद इकोनॉमी कैसे गिर रही है उसके विभिन्न कारण के वाले प्रश्न हमने देखे। और फिर उसके बाद जो अंतिम प्रश्न है वो ये है कि अर्थव्यवस्था को अगर उठाना है तो क्या कदम उठाए जाने चाहिए या क्या कदम उठाए गए हैं, उस पर आधारित ये प्रश्न होगा। तो अगर आप इन तीनों ही प्रश्नों के अगर पैटर्न को समझ रहे होंगे तो आपको दिख रहा होगा कि पहले हमने समझा कि इकोनॉमी कैसे एक दूसरे से कनेक्टेड होती है, कैसे एक जगह पर समस्या पूरी अर्थव्यवस्था की समस्या बनती है। फिर उसके बाद हमने उस सारे चीज़ों के नेगेटिव एस्पेक्ट को देखते हुए विभिन्न कारण देखे आर्थिक मंदी के, अब पॉजिटिव एस्पेक्ट देख रहे हैं और समाधान के तौर पर तो हम वही तरीका अपनाएंगे। ये हमारा फ्लो चार्ट और ये रहा हमारा वो इक्वेशन। हमें प्रश्न में ये पूछा गया है हमसे कि कैसे हम आर्थिक मंदी पर जो स्थिति है उससे हम कैसे आगे निकलें, कैसे वहां से बाहर निकलें। तो देखिए, उत्पादन का गिरना अर्थात आर्थिक मंदी हो रही है, उसकी गति अगर धीमी हो रही है तो भी आप उसे आर्थिक मंदी ही कहेंगे। उसके पीछे कारण हमने देखा था, जो प्रमुख कारण देखा था विभिन्न कारणों में, वो था मांग में कमी। तो चलिए समाधान की भी शुरुआत करते हैं वहीं से। हमें करना यह है कि जो उत्पादन गिर रहा है, जो आर्थिक मंदी की स्थिति बनी हुई है, इसे हमको सुधारना है, अर्थात उत्पादन या फिर आर्थिक वृद्धि बढ़ानी है। इसे बढ़ाने के लिए हमने क्या देखा कि मांग में कमी थी और मांग को ही अगर बढ़ा दिया जाए तो उत्पादन फिर से बढ़ने लगेगा। तो अब मांग बढ़ा दिया जाए तो कहां पर मांग बढ़ा दिया जाए, तो घरेलू बाजार पर मुख्य रूप से, क्योंकि हम कंजप्शन बेस्ड इकोनॉमी है। तो हमें क्या करना है, मांग को बढ़ाना है। मांग बढ़ाने के लिए क्या किया जा सकता है, ये हम एक सिनॉप्सिस तैयार किए हैं जिसके आधार पर हम ये आंसर को लिख लेंगे। तो इस प्रकार के सिनॉप्सिस आप कुछ मेजर मेजर टॉपिक के बनाकर जरूर रखें, ये मेंस में जाने से पहले रिवीजन के लिए बहुत ही उपयोगी होते हैं। मांग बढ़ाना है, कैसे बढ़ेगा? अगर लोगों की क्रय शक्ति बढ़ जाएगी, परचेजिंग पावर बढ़ जाएगी, अर्थात वो ज़्यादा वस्तुएं और सेवाएं खरीदने के सक्षम हो जाएं। क्रय शक्ति उनकी कैसे बढ़ेगी, तो दो तरीकों से बढ़ सकती है। पहला, वस्तु की कीमत ही कम कर दी जाए अगर, तो क्या होगा, जितनी भी राशि है उसमें ज़्यादा वस्तुओं को खरीद पाएंगे और मांग बाजार में बढ़ जाएगा। या फिर उन्हें रोजगार बेहतर दिया जाए, ज़्यादा लोगों को रोजगार दिया जाए ताकि उनकी आय बढ़े, और जब रोजगार से उनकी आय बढ़ेगी तो उनके पास पर्याप्त राशि हो जाएगी जिससे वो बाजार में मांग बना सकेंगे। क्रय शक्ति बढ़ाने के लिए वस्तु की कीमत या तो कम कर दो या तो रोजगार को आप बढ़ाओ जिससे उनकी आय भी बढ़े, लोगों की आय बढ़े। अब बात आती है कि रोजगार अगर बढ़ाना है तो क्या किया जाना है, तो उसके लिए हमें निवेश बढ़ाना होगा। देखिए, हमने यहाँ पर क्या देखा, कंजप्शन बेस्ड इकोनॉमी होने के कारण सी और आई दोनों एक साथ चल रहे होते हैं। कंजप्शन डाउन होते ही हमको इन्वेस्टमेंट भी डाउन होता हुआ दिखेगा और इन्वेस्टमेंट डाउन होते हुए हमें ग्रोथ या फिर जीडीपी डाउन होता हुआ दिखेगा और फिर से कंजप्शन डाउन होता हुआ दिखेगा। कंजप्शन या फिर डिमांड को बढ़ाने के लिए हमें क्रय शक्ति बढ़ानी होगी। क्रय शक्ति बढ़ाने के लिए एक लेवल के बाद हमने देखा निवेश बढ़ाना होगा। अब निवेश बढ़ाने के लिए क्या कदम उठाए जा सकते हैं? पहला कदम, कर में छूट दे दिया जाए। जैसे कि फॉर एग्जांपल जीएसटी को अगर थोड़ा सा कम कर दिया जाए, थोड़े उसके रेट गिरा दिया जाए, या फिर कुछ ऐसे वस्तु जो हायर टैक्स रेट पर हैं उसे लोअर टैक्स रेट पर जीएसटी के स्लैब पर ला दिया जाए, तो क्या होगा कि जब वस्तुएं सस्ती हो गई, वस्तुओं की कीमत क्या हो गई, कम हो गई, तो लोग उसे आसानी से खरीद पाएंगे, बाजार में मांग बढ़ जाएगा। तो कर में छूट से वस्तु की कीमत तो यहाँ पर कम हो गई, जिससे मांग बढ़ेगा। साथ ही कर में छूट होने से, जैसे कि निगम कर पर भी छूट सरकार ने दिया है। अब निगम कर क्या होता है, तो ये निगम कर होता है, आप सामान्य तौर पर समझ लें कि कंपनियों द्वारा या निगमों द्वारा जो अपनी आय पर कर अदायगी की जाती है उसे निगम कर कहते हैं। और अगर इस निगम कर को कम कर दिया जाए तो जो कंपनियां अपने आय के कुछ हिस्सा टैक्स के रूप में सरकार को देती थी वो अब नहीं देना पड़ेगा। अर्थात अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए उनके पास संसाधन है और व्यापार अगर बढ़ेगा तो वो उत्पादन बढ़ा रहे हैं, और अगर व्यापार बढ़ेगा तो लोगों को रोजगार मिलेगा, रोजगार मिलेगा तो क्रय शक्ति उनकी बढ़ेगी आय बढ़ने के कारण। तो कर में छूट एक बेहतर तरीका हो सकता है। मैंने इसमें दिखा दिया कि जीएसटी और निगम कर, ये दो हमने यहाँ पर एग्जाम्पल यहाँ पर रख दिए। हम इस सारे क्वेश्चन को पहले समझ लेते हैं, इस आंसर को समझ लेते हैं और उसके बाद इसे पर्टिकुलर सेपरेट भी कर देंगे। अब निवेश बढ़ाने के लिए हमें मौद्रिक नीति का भी सहारा लेना चाहिए। देखिए हमने क्या देखा था कि मौद्रिक नीति, जब मुद्रास्फीति बहुत ज़्यादा हो जाती है तो मुद्रा आपूर्ति को कम करने के लिए मौद्रिक नीति की सहायता से बैंकों के ब्याज दरों को बढ़ाया जाता है। और अगर हमें निवेश बढ़ाना है तो ब्याज दरों को कम करना पड़ेगा, अर्थात उधार में लेने वाली राशि निवेशकों को सस्ती लगनी चाहिए, तब वो क्या करेंगे, बैंकों से आसानी से उधार लेकर निवेश करेंगे। अगर मौद्रिक नीति सस्ती की जाए अर्थात ब्याज दर को कम किया जाए तो उससे होगा क्या, एक एग्जाम्पल के तौर पर हम समझते हैं। मान लेते हैं बैंकों की ब्याज में देने वाली राशि मतलब ब्याज दर क्या हो गई, कम हो गई। तो अगर ब्याज दर कम हो गया और मुझे कार लेना हुआ तो कार लोन मुझे बहुत सस्ते पर मिलने वाला है, अर्थात बाजार में मांग बढ़ेगी अगर बैंकों की ब्याज दर कम हुई। और अगर मैं कार लेने गया तो अर्थात बाजार में मांग बढ़ा, तो उस मांग को पूर्ति करने के लिए जो कार के उत्पादन करता है वो कार का उत्पादन भी करेंगे, तो निवेश भी बढ़ा। और निवेशकों को कोई समस्या होगी क्या निवेश करने के लिए जो राशि चाहिए उसके लिए? तो नहीं, क्योंकि बैंकों की ब्याज दर तो कम है और निवेश के लिए राशि बैंक के पास में ही जाकर निवेशक लेते हैं। तो इस प्रकार से अगर मौद्रिक नीति सस्ती की जाए तो मांग भी बढ़ेगा और निवेश भी बढ़ेगा। ये दोनों समाहित रूप से बढ़कर फिर से मांग और इस पूरे आर्थिक मंदी की जो मायाजाल है वहां से हम निकल पाएंगे।
निवेश बढ़ाने के लिए एक समस्या पर हमने चर्चा जो किया था उसे भी हमें सॉल्व करना होगा, और वो समस्या है एनपीए की समस्या। एनपीए की समस्या पर हमने कहा कि जब बैंकों की एनपीए की समस्या हो जाती है तो बची हुई राशि जो है उस पर ही बैंकों को ब्याज दर ज़्यादा बढ़ाकर उधार देना पड़ता है, क्योंकि जमा करता तो उतने ही हैं जितने जितनों से उन्होंने पैसे लिए हैं। तो जब एनपीए की समस्या को आप सॉल्व नहीं करेंगे जब तक, तब तक आप निवेश को उस गति तक नहीं ले जा पाएंगे जो अपेक्षाकृत है उत्पादन को बढ़ाने के लिए। तो एनपीए की समस्या को कैसे सॉल्व किया जाए, तो किया जा रहा है, बैंकों का विलयीकरण किया जा रहा है, मर्जर किया जा रहा है, इंद्रधनुष जैसे स्कीम लाए जा रहे हैं जहां पर पब्लिक सेक्टर बैंक्स की पूरी संरचनाओं पर परिवर्तन किया जा रहा है, सुधार किया जा रहा है। और इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड भी है जहां पर जो ऐसी कंपनियां जो डिफॉल्ट कर रही हैं उनसे इस पैसे को निकालने की कवायद भी की जा रही है। साथ ही कई कानून भी लाए जा रहे हैं जिसमें विलफुल डिफॉल्टर्स को पकड़ा जा रहा है, जैसे कि इकोनॉमिक ऑफेंडर बिल, प्रोजेक्ट सशक्त, ऐसे कई सारी योजनाएं हैं जो एनपीए की समस्या को सॉल्व करने के लिए लागू की गई हैं। तो इसको सॉल्व किए बिना निवेश हमारे देश में नहीं बढ़ पाएगा उस गति से जितना हमको चाहिए। चलिए, निवेश को बढ़ाने के लिए हमें एफडीआई के जो नियम कायदे कानून हैं उसे भी सरल करना होगा, क्योंकि ये भी ज़रूरी है कि घरेलू निवेशक तो आपके देश में निवेश करेंगे, साथ में अगर आप विदेशी निवेशकों को भी आकर्षित कर पाए तो आपकी जो देश की जो जीडीपी है काफ़ी तेज़ी से बढ़ सकती है। अब एफडीआई के नॉर्म्स को सरल किया जाना भी निवेश को बढ़ाने की एक अच्छी स्ट्रेटेजी के तौर पर देखी जा सकती है। चलिए, इन सारे चीज़ों को हमने समझ लिया और सारे चीज़ हमारे फ्लो चार्ट से ही कनेक्टेड है। हमने देखा डिमांड बढ़ाना है, डिमांड बढ़ाने के लिए हमने देखा कि रोजगार चाहिए, उसके लिए निवेश चाहिए, निवेश के लिए हमने देखा मौद्रिक नीति सस्ती होनी चाहिए, एनपीए की समस्या सॉल्व होनी चाहिए, एफडीआई आना चाहिए। एक और तरीके पर बात करते हैं जो हमारे इस अंतर्राष्ट्रीय बाजार से संबंधित है। अगर हमें जीडीपी को आगे बढ़ाना है तो हमें निर्यात को भी बढ़ाना चाहिए। अभी निर्यात बढ़ेगा कैसे, उसके लिए बहुत ही दीर्घ जो योजना होती है वो ये होती है कि आप अपने वस्तुओं की गुणवत्ता बढ़ा दें अच्छी तकनीक के उपयोग से। जो अल्पकालिक तरीका हो सकता है वो ये हो सकता है कि रुपए की वैल्यू को आप गिरा दें। अगर एक डॉलर बनाम सत्तर रुपए अगर चल रहा है और अगर एक डॉलर बनाम पचहत्तर कर दें तो एक डॉलर देकर ही पचहत्तर रुपए की वस्तु लोग खरीद सकते हैं, अर्थात एक डॉलर पर ही ज़्यादा वस्तुओं को लोग खरीद सकते हैं। वे लोग कौन हैं? ये विदेशी लोग हैं। तो जब रुपए की वैल्यू गिरा दी जाए तो निर्यात में बढ़ोतरी देखी जा सकती है। सामान्य रूप से होता है नहीं होता है वो एक अलग चर्चा का विषय है, लेकिन ये एक तरीका होता है। अब जब यहाँ पर हमने देख लिया कि रुपए की वैल्यू को गिराकर एक्सपोर्ट बढ़ाया जाए तो हम एफडीआई पर भी इस रुपए की गिरती हुई वैल्यू का उपयोग ले सकते हैं। देखिए, अगर एक डॉलर देकर लोग पचहत्तर रुपए का इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे, जो कि पहले सत्तर रुपए था, तो लोग निवेश करने काफ़ी अच्छे स्थिति पर आ जाएंगे। तो एफडीआई को अट्रैक्ट करने के लिए भी रुपी के वैल्यू को गिरा देना एक तरीका हो सकता है। साथ ही आप सार्वजनिक व्यय अर्थात सरकार अपने व्यय के माध्यम से भी देश में जीडीपी के जो उत्पादन या फिर वस्तु और सेवाओं को उत्पादन को प्रोत्साहित कर सकती है। तो ये कुछ तरीके हैं जिसके सहायता से गिरती हुई अर्थव्यवस्था को पुनः ट्रैक में लाया जा सकता है। अब इस तरीकों को अप्लाई किया भी जा रहा है। ध्यान रखिएगा, ये आइडियल स्टेज है, आइडियल कंडीशन है। ये ज़रूरी नहीं कि इस तरीकों को अगर आप अप्लाई करें तो रिजल्ट वैसा ही आएगा, क्योंकि पूरी इकोनॉमी एक दूसरे से जुड़ी हुई होती है। किसी एक कारक पर हो सकता है कि आप एक कारक को आप इस्तेमाल कर रहे हो और कोई दूसरा कारक आप जो ये उद्देश्य लेकर ये कदम उठाए हैं उस कदम को वो थोड़ा सा हैम्पर करे, उसे थोड़ा सा दिक्कत में ले आए। तो इस प्रकार से आप इन सारे चीज़ों को यहाँ पर ऐसे वर्ड टू वर्ड लिख सकते हैं। आप अगर इसे आंसर फॉर्मेट पर रखें तो आप पहला पॉइंट ही ले दें कि मांग को बढ़ाना है, तो आप क्रय शक्ति को बढ़ाने के लिए ये हो गया आपका पहला पॉइंट रोजगार तक। अब दूसरा पॉइंट आपको यहाँ पर बनाना होगा जो निवेश से संबंधित होगा कि निवेश को बढ़ाना है। निवेश बढ़ाने के लिए आपको इतनी सारी कहानी के बारे में लिखना होगा। फिर आप सरकार की नीति और रुपए का डिवैल्यूएशन पर भी बात कर सकते हैं। इसके अलावा भी कई सारे तरीके हैं जिसकी सहायता से गिरती हुई अर्थव्यवस्था को ऊपर उठाया जा सकता है। तो चलिए, ये आपको क्वेश्चन जो डिस्कस कराया गया, इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो मुख्य उद्देश्य ये था कि इस अकेले फ्लो चार्ट के माध्यम से आप पूरी इकोनॉमी के आंसर को कैसे लिख सकते हैं और कैसे इस इकोनॉमी सब्जेक्ट को समझ सकते हैं, उसके स्टैटिक पोर्शन को भी और उसके डायनामिक पोर्शन को। आशा करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभदायक हुआ होगा। धन्यवाद।
पीएससी की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।